कॉफ़ी शॉप की कॉफ़ी सभी को पसंद आती है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? चलिए आज बनाते हैं कैफ़े स्टाइल कोल्ड कॉफ़ी। तीन तरीके से बनाएंगे। कोल्ड कॉफ़ी बनाने की ये बहुत ही अच्छी और आसान रेसिपी है। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, ये आपको ज़रूर पसंद आएगी। चलिए अब रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें कॉफ़ी सिरप तैयार कर लेना है। एक बर्तन में आधा कप हमें कॉफ़ी डालना है और डेढ़ कप इसमें चीनी डालनी है। एक कप इसमें हमें पानी डालना है। पानी मैंने इसमें नॉर्मल ही डाला है। इसी कप से मैंने कॉफ़ी डाली थी, तभी इसमें पानी का कलर चेंज लग रहा है। अब इसे हमें मीडियम हीट पर एक अच्छा बॉईल आने तक बॉईल कर लेना है। ये देखिए, इसमें एक बॉईल आ गया है। अब हमें गैस बंद कर देनी है, इसे ठंडा होने के लिए रख देना है। ये देखिए, सिरप अभी नॉर्मल टेम्परेचर में आ गया है। इसे हमें फ्रिज में रखकर ठंडा कर लेना है। आप ये सिरप बनाकर फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं, इससे कॉफ़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। अब हम सबसे पहले बनाएंगे बहुत ही यमी कोल्ड frappuccino. इसे बनाने के लिए हमें एक मिक्सर जार ले लेना है और हमें इसमें डालना है कॉफ़ी सिरप। ये देखिए, कॉफ़ी सिरप मैंने इस बर्तन में डालकर फ्रिज में रख लिया था। जार में हमें दो से ढाई टेबल स्पून कॉफ़ी सिरप डालना है। ये देखिए, लगभग दो से ढाई टेबल स्पून कॉफ़ी सिरप मैंने इसमें डाल दिया है। अब हमें इसमें मार्केट में मिलने वाला मिठाई मेट कंडेंस मिल्क डालना है। दो से तीन टेबल स्पून इसमें कंडेंस मिल्क डालेंगे और इसमें डालेंगे बहुत सारी आइस। लगभग 20 से 25 आइस क्यूब इसमें डालकर इसे हमें ग्राइंड कर लेना है। ये देखिए, इसे मैंने मिक्सर में चला लिया है। इसे हमें बहुत देर तक ग्राइंड नहीं करना है, नहीं तो आइस पिघल कर पानी पानी हो जाएगा। एक गिलास मैंने दो से तीन मिनट के लिए फ्रिज में रख दिया था। गिलास में हमें चॉकलेट सिरप लगा लेना है। ये देखिए, ऐसे हमें इसमें चॉकलेट सिरप लगा लेना है। गिलास में अब हमें ये कॉफ़ी डाल देनी है। ये देखिए, कंडेंस मिल्क और आइस से ये ऐसे गाढ़ा बन जाएगा। सारा इसमें हम डाल देंगे। इसमें हमें कंडेंस मिल्क और आइस की मात्रा सही रखनी है, तभी ये ऐसा गाढ़ा बनेगा। ये देखिए, अब इसके ऊपर से हमें आइसक्रीम डालनी है। मैंने इसमें वनीला आइसक्रीम डाली है। ऊपर से इसे चॉकलेट सिरप डालकर गार्निश करेंगे। ये देखिए, ये बनकर तैयार है कैफ़े स्टाइल कोल्ड frappuccino. इसका फ्लेवर आपको सेम कैफ़े जैसा लगेगा। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, ये सबको बहुत पसंद आएगा। कैफ़े स्टाइल दूसरी कॉफ़ी हम बनाएंगे कोल्ड मोका। इसके लिए हमें एकदम ठंडा दूध चाहिए। लगभग 300 सौ एम एल फुल क्रीम ठंडा दूध लेना है। इसे हमें बॉटल में डालकर शेक कर लेना है, जिससे इसमें झाग बन जाएगा। अब हम गिलास में थोड़ा चॉकलेट सिरप लगा लेंगे। इससे क्या होगा कि गिलास थोड़ा कैफ़े की फीलिंग देगा। अब हमें गिलास में कॉफ़ी सिरप डालना है। आप भी ये कॉफ़ी का सोल्यूशन बनाकर रख लीजिए, इससे बहुत ही अच्छी कॉफ़ी बनती है। कैफ़े जैसी स्ट्रॉन्ग स्मेल आती है कॉफ़ी की इससे। लगभग दो से ढाई टेबल स्पून इसमें कॉफ़ी सिरप डालना है। ये देखिए, ढाई टेबल स्पून मैंने इसमें कॉफ़ी सिरप डाल दिया है।
अब हमें इसमें फुल क्रीम ठंडा दूध डालना है। ये देखिए, ये झाग वाला ठंडा दूध मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसके ऊपर डालेंगे आइसक्रीम। आप अपनी मनपसंद की कोई भी आइसक्रीम इसमें डाल सकते हैं। चॉकलेट क्रश करके इसको डेकोरेट कर सकते हैं, चॉकलेट चिप्स डाल सकते हैं और चॉकलेट सिरप से भी इसको डेकोरेट कर सकते हैं। स्ट्रॉ से कॉफ़ी सिरप मिक्स कर लीजिए और ये बनकर तैयार है कोल्ड मोका। कोल्ड मोका बहुत ही टेस्टी कॉफ़ी है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, ये आपको बहुत पसंद आएगी। अब हमारी तीसरी रेसिपी है बहुत ही टेस्टी कोल्ड कॉफ़ी आसान तरीके से कैसे बना सकते हैं ये देख लीजिए। हमें कोई भी ढक्कन वाला जार या बॉटल ले लेना है। सात से आठ इसमें आइस क्यूब डालेंगे। इसमें हमें दो टेबलस्पून कॉफ़ी सिरप डालना है। ये देखिए, जो मैंने कॉफ़ी का सोल्यूशन बनाया था, दो टेबलस्पून इसमें डाल दिया है। अब हमें इसमें थोड़ी क्रीम डालनी है, लगभग एक गिलास इसमें दूध डालना है। क्रीम की जगह पर आप इसमें व्हिप क्रीम भी डाल सकते हैं। आप इसको खाली फुल क्रीम दूध से भी बनाएंगे तो ये बहुत ही टेस्टी बनता है। अब हमें इसका ढक्कन बंद करना है और इसको अच्छे से शेक कर लेना है, जिससे इसमें अच्छा झाग बन जाएगा। इसे खोल कर देखेंगे, ये देख लीजिए, इसमें काफ़ी झाग बना हुआ है। गिलास में डालेंगे इसको। इसके ऊपर से कॉफ़ी या फिर कोकोआ पाउडर डालकर गार्निश करेंगे। सारा झाग इसमें डाल देंगे। ये देखिए, बहुत ही इजी तरीके से कोल्ड कॉफ़ी बनकर तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी बनती है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। Cafe style cold coffee बनाने की ये आसान रेसिपी आपको पसंद आई तो लाइक कीजिए, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी कर लीजिए। आपको रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। जो भी चैनल पर नए हैं, मेरी आने वाली यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और खुश रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।